Hello everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो शाम का टाइम है और शाम के बजे हुए हैं चार। तो मैं बालकनी में बैठी थी थोड़ी देर, क्योंकि बाहर मौसम ना बहुत ही अच्छा है, ठंडा ठंडा है, धूप नहीं निकली है, लेकिन थोड़ी थोड़ी सी बारिश होती है, बंद हो जाती है। तो इस तरीके से मौसम काफ़ी अच्छा हो रखा है। तो मैं बालकनी में बैठी हुई थी और देखिए थोड़ी थोड़ी सी बारिश भी शुरू हो गई थी। तो बस छोटी छोटी बूंदें पड़ रही थी, तेज़ बारिश हो नहीं रही है, लेकिन यही है कि मौसम अच्छा है। और देखिए मेरे गमले ये जो लगे हैं कितने अच्छे लग रहे हैं। तो जब से बालकनी साफ़ हो गई ना तो बहुत अच्छी लगती है। और ये जो एलोवेरा का पेड़ है ना, काफ़ी मतलब घना हो गया है, बहुत ज़्यादा फैल गया है। तो इसको मैं सोच रही हूँ एक जो बड़ा वाला उसका पेड़ निकला है उसको फेंक दूँगी उखाड़ के, क्योंकि ज़्यादा यूज़ में आता नहीं है, बस देखने में अच्छा लगता है, इस वजह से मैं लगा के रखी हूँ। तो ऐसे ही देखने में सुंदर लगता है। और देखिए अब आ जाती हूँ अंदर और शाम को थोड़ा सा मैं झाड़ू लगा लेती हूँ एक बार पूरे घर में, क्योंकि सुबह जब क्लीनिंग होती है उसके बाद से फिर झाड़ू वगैरह लगता नहीं है। और दोपहर में बच्चे स्कूल से आए, शाम को खेलने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब धूल मिट्टी आ जाती है, तो इस वक्त झाड़ू लगा लेती हूँ। और अच्छा भी रहता है, शाम होने से पहले एक बार झाड़ू लगा लेना चाहिए घर में, क्योंकि फिर रात में लगाना होता नहीं है और सुबह तक के लिए घर साफ़ रहता है। तो झाड़ू वगैरह लगा ली है मैंने और थोड़ी सी डिनर की तैयारी कर लेते हैं। तो आज मुझे बनाना था सोया बड़ी की सब्ज़ी और यहाँ पर मैं आ गई हूँ थोड़ी सी तैयारी करने के लिए। तो पानी को गर्म कर लिया है मैंने और पानी गर्म करने के बाद सोया बड़ी को इसमें डाल देंगे और ये थोड़ी देर से ऐसे ही फूल जाएगी। तो गुनगुना पानी किया था मैंने और ढक के रख दिया है, तो अच्छे से फूल जाएगी और बहुत सॉफ्ट रहती है इस तरीके से सोया बड़ी को भिगा के रखते हैं तो। और इसके बाद मैं चली गई थी हस्बैंड को लेने के लिए, उनका कॉल आ गया था तो मैं वही चली गई थी। वहाँ से आने के बाद मैं अभी दीपक जला रही हूँ शाम का। तो देखिए दिया बाती हो गई है और आ जाते हैं चाय बनाने के लिए। तो चाय यहाँ पर मैं बना रही हूँ। पहले मैंने एक कप दूध इसमें ऐड कर दिया है, साथ ही आधा कप पानी, और इसको गर्म करेंगे, इसमें ऐड करेंगे चाय की पत्ती और इसे धीमी आंच करके छोड़ देंगे। और जब ये बॉईल होने लग जाएगा तब इसमें ऐड कर दूँगी मैं चाय का मसाला जो मैं घर पे बनाई हूँ। तो बहुत थोड़ा सा ही एक चौथाई चम्मच ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म है, उसमें दालचीनी वगैरह मिलाई हुई है ना, तो इसलिए थोड़ा सा ही ऐड कर रही हूँ और अच्छा लगता है, बहुत बढ़िया चाय बनती है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं किस तरीके से जैगरी वाली चाय बनाती हूँ और फटती भी नहीं है वो।
तो ये जो गुड़ की चाय होती है ना, तो सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है और किस तरीके से मैं बनाती हूँ कि फटती नहीं है। तो यहाँ पर ना जब तक चाय पक रही थी तब तक मैं थोड़ी सी मसाले कट कर ले रही हूँ जो अभी सब्ज़ी बनेगी ना उसके लिए। तो यहाँ पे दो प्याज ले लिया है मैंने और दो टमाटर ले लिया है और पाँच से छः कली लहसुन की और तीन से चार हरी मिर्च। और इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर और सभी को मिक्स करके पीस लेंगे मिक्सी में और इसका पेस्ट बना लेंगे तो मसाला रेडी हो जाएगा। और देखिए चाय मेरी पक गई है, तो पकने के बाद गैस बंद करके और फिर इसमें गुड़ को ऐड कर देंगे। और ये गुड़ मैं घर पे ऐसे ही बारीक टुकड़े में कट करके मैंने डिब्बे में रख लिया है। तो इसको ऐड करके और जल्दी से चम्मच से मिला लेंगे ताकि ये घुल जाए और इसके बाद छान लेंगे। तो इस तरीके से गुड़ की चाय जो है ना वो फटती नहीं है और बहुत टेस्टी लगती है। तो मेरी चाय बन गई है और चलिए अब चाय वगैरह दे देंगे हस्बैंड को और हम भी पी लिए हैं। और इसके बाद आ जाते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। तो तेल गरम कर लिया है मैंने कढ़ाई में और इसके बाद इसमें ना आलू भी कट कर लिया था मैंने, तो आलू को फ्राई करेंगे। और आलू जैसे ही थोड़ा फ्राई हो जाएगा इसी में ऐड कर देंगे ये सोया बड़ी। इसको मैंने तीन चार बार पानी से अच्छे से धुल लिया था बड़ी को और अच्छे से साफ़ हो गई थी और इसका सारा पानी निचोड़ लिया था। तो आलू और बड़ी को इस तरीके से भून लेंगे मीडियम आंच पर और जब ये ब्राउन हो जाएगा ना तो इसको अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ अपना शाम के चार बजे से लेकर के रात के दस बजे तक का routine शेयर कर रही हूँ। और इसके लिए मुझे एक कमेंट आया था कि दी आप अपना night routine शेयर कीजिए कि आप रात में कितने बजे सो जाती हैं, कि आपकी नींद जल्दी खुलती है या सुबह आप इतनी जल्दी जग जाते हो। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है उनके लिए। और मैं नाम तो भूल गई हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो thank you बोलना चाहूँगी उनको कमेंट के लिए। और आप लोग इस तरीके से कमेंट करते हो तो अच्छा लगता है और बहुत प्यार और सपोर्ट मिल रहा है आप सभी का, उसके लिए बहुत बहुत thank you बोलना चाहूँगी। तो देखिए अभी ना सारे मसाले मैंने पीस लिए थे और बड़ी और आलू को भी निकाल लिया है और कढ़ाई में वापस से ऑयल डालेंगे, उसमें एक चम्मच जीरा और ये सारे मसाले ऐड कर देंगे और मसाले को भून लेंगे। और लास्ट में इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है मैंने। लाल मिर्च पाउडर वगैरह मैं यूज़ नहीं करती ज़्यादा, लेकिन आज मुझे लगा कि मैं थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। और इसके बाद ये सारे मसाले जब अच्छे से पक गए, इनसे ऑयल निकलने लगा था, तो ये बड़ी और आलू को ऐड कर देंगे और इसको थोड़ी सी मिक्स करेंगे। और इसमें मैंने ऐड किया है गरम पानी। तो गरम पानी से ना बहुत अच्छे से सब्ज़ी पक जाती है। जब भी कोई मसाले वाली सब्ज़ी बनाना हो ना तो इस तरीके से गर्म पानी का यूज़ कीजिए तो बहुत बढ़िया सब्ज़ी बनती है। और लास्ट में मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला आधा चम्मच। तो देखिए कुछ इस तरीके से बन गई है मेरी सोया बड़ी की सब्ज़ी।
तो कुछ इस तरीके से सब्ज़ी बन गई है और यहाँ पर चावल बन रहे हैं। चावल हस्बैंड के लिए मैं बना रही हूँ बहुत थोड़ा सा, क्योंकि जैसे दिन में वो नहीं खाते हैं ना तो रात में फिर बना देती हूँ। तो इधर चावल पक रहे हैं और आटा भी लगा के मैंने रख दिया था दस मिनट के लिए। तो आटा सेट हो गया है, इसके बाद रोटियाँ सेक लेंगे फटाफट से। और खाना मेरा लगभग बन गया है। इस वक्त पौने आठ बज रहे हैं और पौने आठ बजे, साढ़े सात से लेकर पौने आठ तक मेरा खाना बन जाता है और आठ बजे तक मैं दे देती हूँ सभी को। जैसे हस्बैंड भी दिन भर से आते हैं तो उनको भी दे देती हूँ टाइम से और बच्चों को भी कोशिश करती हूँ कि जल्दी ही खाना दे करके उनको सुला दूँ ताकि वो सुबह जल्दी उठें और सुबह उठने में फिर कोई आनाकानी ना करें। तो यहाँ पर रोटियाँ मैं सेकती जा रही थी और सबको देती जा रही थी। तो इससे खाने वाले को भी फ़ायदा होता है और बनाने वाले को भी। खाने वाले को भी गर्मा गर्म खाना मिलता है और बनाने वाले को ये फ़ायदा होता है कि रोटियाँ ज़्यादा नहीं बनती और ना ही कम बनती है। तो बस सभी का खाना वगैरह हो गया है और मैंने भी खा लिया है, बस बेटी मेरी अभी नहीं खाई है क्योंकि वो अभी थोड़ी सी पढ़ाई कर रही है। बच्चों की अभी हाफ़ ईयरली स्टार्ट होने वाले हैं ना, तो बच्चे अभी पढ़ाई में बिज़ी थे, तो बेटी नहीं खाई थी, बेटा तो मेरा खा लिया था खाना। तो उसके लिए मैंने रख दिया था, वो बोली मम्मा रख दीजिए मैं बाद में खा लूँगी, जब तक मैं अपना क्लीनिंग वगैरह कर लेती हूँ नाइट में। और नाइट की क्लीनिंग मैं कभी मिस नहीं करती हूँ, हमेशा ही करती हूँ, क्योंकि मुझे बहुत सहूलियत होती है फिर सुबह में बहुत आराम रहता है, कोई भी काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सुबह में जब मैं आती हूँ किचन में तो सारे काम मुझे साफ़ सुथरे मिलते हैं, किचन क्लीन रहता है, बर्तन क्लीन रहते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है इस तरीके से। सुबह मुझे थोड़ा टाइम मिल जाता है अपने लिए, इस वजह से मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं नाइट में किचन को क्लीन करके ही सोऊं, किचन और जो भी बर्तन होते हैं। तो यहाँ पर मैंने किचन को भी क्लीन कर लिया है, साथ ही क्लीन कर लेंगे बर्तनों को भी। और आप देख सकते हैं यहाँ की लाइट ना आज थोड़ी येलो कलर दिख रही है, क्योंकि जो पहले वाली लाइट थी ना वो ख़राब हो गई थी। तो ये वो जो छोटा वाला बल्ब रहता है ना वो रखा हुआ था, तो मैंने अभी ऐसे ही इसको टेम्परेरी लगा दिया है, क्योंकि अंधेरा काफ़ी ज़्यादा था ना तो कीड़े मकोड़े आते हैं तो फिर डर लगता है, तो मैंने ऐसे ही टेम्परेरी इसको लगाया हुआ है। और बर्तन सारे साफ़ हो गए हैं और यहाँ पर पानी फैल गया था, तो किचन का फ़र्श भी मैं क्लीन कर देती हूँ। तो कुछ इस तरीके से नौ बजे तक लगभग मेरे सारे काम हो चुके हैं। और बाहर देखिए बारिश भी होने लगी थी जब मैं बर्तनों को क्लीन कर रही थी, तो इसलिए मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी हाथ चलाया कि जल्दी से मैं ये काम कर लूँ, नहीं तो मैं भीग जाऊँगी। और ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है मेरे साथ बारिश में, बर्तन साफ़ करने के टाइम पे ही बारिश होने लगती है। लेकिन फिर बारिश हुई नहीं, थोड़ी थोड़ी बूंदें पड़ी हैं, फिर बंद हो गई।
और इस तरीके से मेरा किचन क्लीन हो गया है, आप देख ही सकते हैं। तो ये मेरा नाइट का रेगुलर का ही ये routine है, मैं अपने किचन को ज़रूर क्लीन करती हूँ। तो सारे काम तो हो चुके हैं, लेकिन और काम अभी बचे हुए हैं जो मैं नाइट में सुबह के लिए कुछ तैयारियाँ करके रखती हूँ। तो सुबह क्या बनाना है, सब्ज़ी क्या तैयारी करनी है, जो भी बनाना होता है वो मैं बच्चों से पूछ लेती हूँ कि कल क्या खाओगे, उस हिसाब से मैं सारी तैयारियाँ कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैं बादाम भिगा के रख रही हूँ रात में बच्चों के लिए, जो बच्चे सुबह खाली पेट खाते हैं, बच्चे क्या सभी लोग खाते हैं। तो इसमें बादाम है, किशमिश और अखरोट, ये सभी को पानी में भिगो के रख दूँगी ढक करके। और अब बारी आती है मिल्क गर्म करने की। तो इससे पहले मैं इसकी मलाई को निकाल लूँगी। तो जिस बर्तन में मैं मलाई इकट्ठा करके रखती हूँ ना, उसी बर्तन में निकाल के इसको रख दूँगी। और ये काम मैं कभी नहीं भूलती, क्यों क्योंकि इससे फिर जब घी बनता है तो जब घी निकलता है ना तो अच्छा लगता है कि देखिए घर का बना हुआ घी और ताज़ा ताज़ा प्योर घी निकलता है। तो इसलिए मैं मलाई कभी नहीं भूलती हूँ, हमेशा ही मलाई को निकाल लेती हूँ, फिर इसके बाद मिल्क गर्म करती हूँ। तो चलिए मिल्क गर्म हो गया है, अन्या भी खाना तब तक खा चुकी थी। तो सभी को मिल्क देने के बाद फिर मैं आ जाती हूँ सब्जियों को कट करने के लिए। तो सब्जियाँ इस तरीके से मैंने थोड़ी सी काट के और पानी से धुल के टोकरी में छान के मैंने रख दी थी, तो उसका सारा पानी निकल गया है और अब इसे कट करेंगे। और ये सब्जियाँ रंग बिरंगी थी ना, तो बहुत प्यारी लग रही थी। और अन्या मेरे साथ में यहाँ पे खड़ी थी तो बोल रही थी मम्मा देखिए तिरंगा जैसे लग रही है ना, तो सच में बहुत अच्छी लग रही थी। और यहाँ पे मैंने ले लिया है शिमला मिर्च, गाजर और फूल गोभी है, आलू है। और इसका मैं क्या बनाने वाली हूँ ये आपको कल के वीडियो में पता चलेगा, तो कल का वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। और इस तरीके से सारी सब्जियों को कट करके मैं रख दूँगी फ्रिज में, ताकि सुबह मुझे कोई दिक्कत ना हो और मैं इसे जल्दी से बना लूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का व्लॉग मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, good night.